Good Morning Students, पिशली वीडियो में हमने गढ़ी में समय देखना सीखा था और समय को घंटे और मिनट के रूभ में कैसे लिखा जाता है ये भी सीखा था हम समय को घंटा कॉलन मिनट के रूभ में लिखते हैं समय के साथ AM तब लिखा जाता है जब दोपहर से पहले का समय लिखना हो और समय के साथ PM तब लिखा जाता है जब दोपहर के बाद का समय लिखना हो AM की फुल फॉर्म होती है एंटे मेरिडियम जिसका मतलब है दोपहर से पहले और PM की फुल फॉम होती है पोस्ट मेरीडियम जिसका मतलब होता है दोपहर के बाद यहां पर मैंने आपको बताया था कि रात के बारा बज़े से लेकर दोपहर के बारा बज़े तक हम AM लिखते हैं रात के बारा बज़े से लेकर हम दोपहर के बारा बज़े तक हम एम लिखते हैं और दोपहर के बारा बज़े के बाद के समय के साथ हम पी एम लिखते हैं दोपहर के बारा बज़े के समय के बाद रात के बारा बज़े तक हम पी एम लिखते हैं स्टुडेंट्स हमने ये भी जाना था कि एक दिन में 24 घंटे होते हैं एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं एक घंटे में 60 मिनट कैसे होते हैं ये भी मैंने आपको घड़ी में बताया था चलिए एक बार फिर बताती हूँ ये मेरे पास एक घड़ी है, इसमें देखते हैं, मैंने यहां पर छोटे छोटे निशान लगाए है, अगर मैं बारा से शुरू करती हूँ, तो बारा और एक के बीच में ये निशान कितने हैं, चलिए गिंते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, कितने निशान हैं, पाँच अब हम बारा से लेकर वापिस बारा तक देखते हैं, ये निशान कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, ठारा, उनिस, बीस, एकिस, बाइस, तेइस, चोबिस, पच्चिस, चबिस, ता 36, 37, 38, 49, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, और यहां पर ये निशान सारे 60 हैं, ये मिनट को दर्शाते हैं, ये मिनट को दर्शाते हैं, किसको दर्शाते हैं, मिनट को, तो अगर मिनट की सुई, यहां से लेकर, ऐसे खूंते हुए, वापिस बारा पर आती है, तो इसका मतलब, 60 मिनट हो गई, और 60 मिनट में, एक घंटा होता है, 60 मिनट में कितना होता है, एक घंटा होता है, कल हमने घड़ी में समय देखना सिखा था, तो अब मुझे बताओ कि घड़ी में अब कितने बज़े हैं, क्या समय हुआ है, तो अगर हम देखते हैं, तो यहां पर 10 बज़ गई हैं, तो इस समय को हम कैसे लिखेंगे, 10,00, मैंने आपको बताया था, अगर मिनट हैंड बारा पर है, तो इसको हम कैसे लिखते हैं, 00 से लिखते हैं, तो इस समय को हम कैसे लिखेंगे, 10,00, तो स्टूडेंट्स यहां पर दोग लोग मैंने बनाई हैं तो इसमें देखते हैं पहले में आपको बताना है कि क्या समय हुआ है तो पहले में मुझे बताइए कि क्या समय हुआ है इसको हम लिखेंगे 10 बज़ कर 5 मिनट तो कैसे लिखेंगे इसको 10,05 10,05 एक पर मिनट है तो इसको हम 0,05 से दर्शाएंगे फिर अगली घड़ी में हमें क्या करना है समय दे रखा है और यहां पर सुई बना कर हमें दिखानी है तो यहां पर समय है 4,35 आर हैंड हमारा यहां बन गया है 4 पर 4 बज कर 35 मिनट हुए है तो 35 मिनट हुए है तो मिनट हैंडे किस नमबर पर जाएगी 35 कहां पर आएगा 7 पर क्योंकि अंक को हमें 5 से मल्टिपलाई करना पड़ता है गुना करना पड़ता है तो 7 पंजे 35 यह हो गए हमारे 4 बज कर 35 मिनट तो इसके बाद बचों समय तो हमें देखना भी आ गया और लिखना भी आ गया लेकिन यह भी तो बता होना चाहिए की यह सुभै का समय है या शाम का समय है तो हम समय को दो तरीकों से लिख सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताये तो हम समय को А.M. और प.M. की साथ लिखें या हम समय को दीन के 24 घंटों के अनुसार लिखें जैसे यहां पर रात का एक बज़े है तो रात के एक बज़े को हम एक कोलन जिरो जिरो लिखते हैं और दो बज़े को दो कोलन जिरो जिरो लिखते हैं और तीन को तीन कोलन जिरो जिरो लिखते हैं 4 को 4.00, 5 को 5.00, 6 को 6.00, 7 को 7.00, 8 को 8.00, 9 को 9.00, 10 को 10.00, 11 को 11.00, 12 को 12.00, 1 को 13.00, 2 को 14.00, 3 को 15.00, 4 को 16.00, 5 को 17.00, 6 को 18.00, 7 को 19.00, 8 को 20.00, 9 को 21.00, 10 को 22.00, 11 को 23.00, और 12 को 24.00, लेकिन जो यहां पर 12 और एक बज़े की समय होता है, वहां पर अगर 12 बज़ कर 10 मिनट हुई है, अगर 12 बज़ कर 10 मिनट हुई है, तो इसको हम 00.10 के रूप में दर्शाएंगे, 12.10 को हम 00.10 लिखेंगे, तो स्टूडेंट्स, अम मुझे बताएंगे कि इस क्लोक में, इस घड़ी में क्या समय हुआ है, अगर आप देखते हैं, तो इसमें क्या समय हुआ है, तो तीन बज़ कर 45 मिनट, तो बचों इस समय को हम दो तरीकों से लिख सकते हैं, कैसे? अगर मैं इस तीन पैंटालिस को तीन बज़ कर 45 मिनट को लिखती हूँ, तो जीरो तीन कोलन पैंटालिस, तो इसके साथ अगर ये सुबह का समय है तो एम लिखना है, और शाम का समय है तो पी एम लिखना है, ये मैंने ये मैंने अम लिख दिया है, और ये मैंने जीरो तीन कोलन पैंटालिस पी एम लिख दिया है, अब इसको ये हो गया, 12 घंटे के रूप में समय, अगर हम 24 घंटे के रूप के समय में लिखते हैं, तो इसको हम क्या लिखेंगे हमने देखा था अगर am है तो हम 3 को 3,00 लिखते हैं यानि कि 3 को हम 3 ही लिखते हैं तो यहां पर हम 0,3,45 ही लिखेंगे अगर यह यहां पर pm के साथ लिखा गया है तो इसका मतलब यह दोपहर के बाद का समय है और दोपहर के बाद के समय के साथ हम देखते हैं कि यहां पर 3 के साथ क्या लिखते हैं 15 क्योंकि यह दोपहर के 12 हुजे के बाद का समय है और यह हमने 24 गंटे के रूप में समय लिखा हुआ है तो 24 गंटे के रूप में लिखेंगे तो 3 की जगए हम क्या लिखेंगे 15 तो इस समय को हम 03 कोलन 45 पीम को हम 15 कोलन 45 लिखेंगे तो इस से हमें पता चल गया कि यह सुबह का समय है और यह दोपहर के बाद का समय है जो हमने शुरू में ये दो गड़ी बनाई थी चलिए इन समय को भी देखते हैं यहां पर पहली गड़ी में कितना समय हुआ है 10 कोलन 05 यानि कि 10 वजगर 5 मिनट या तो मैं इनके साथ हैं एम लिखूं पी एम लिखूं ताकि पता चले कि वो दोपहर से पहले का समय है या बाद का समय है या फिर उसको 24 गंटे के रूप में लिखूं चलिए लिखते हैं अगर मैं यहां पर इसको 10 कोलन 05 यानि लिखती हूं तो 24 गंटे के रूप में मैं इसको 10 कोलन 05 ही लिखूंगी क्योंकि ये दोपहर से पहले का समय है लेकिन अगर इसके साथ मैं 10 कोलन 05 पी-एम लिख देखती हूं तो इसका मतलब ये दोपहर के बाद का समय है और अगर ये दोपहर के बाद का समय है तो 24 गंटे के रूप में लिखते समय हम 10 की जगर क्या लिखेंगे? चलिए देखते हैं यहां पर देखिए 10 के स्थान पर हम क्या लिखेंगे? 22 क्या लिखेंगे? 22 तो मैं यहां पर लिख देखती हूं 22 कोलन 05 तो इससे पता चल गया कि ये हमारा दोपहर के बाद का समय है तो बच्चों अब हमने समय देखना सीख लिया है और AM, PM के बारे में भी पता कर लिया है हम समय को दो तरीकों से लिख सकते हैं या तो हम AM, PM के साथ 12 गंटे के रूप में लिखें नहीं तो हम समय को 24 गंटे के रूप में भी लिख सकते हैं इसके बाद हम सीखेंगे तारीख लिखना स्टुडेंट्स यहां पर मेरे पास एक कैलेंडर है और इस कैलेंडर में कुछ तारीखों को मैंने लाल रंग से कलर कर दिया है तो यहाँ पर मैं देखती हूँ जनवरी में जिस तारिख को मैंने कलर किया है तो उसको लिखने की कोशिश करते हैं तो आप देखेंगे कि यह मैंने कौन सी तारिख पर रंग किया है ध्यान से देखिए 26 जनवरी तो इसको हम लिखते हैं 26 जनवरी 2020 20 लेकिन बच्चों क्या आपको पता है इसको हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं चलिए देखते हैं यहां पर बच्चों मैंने महिनों के नाम लिखे हैं और उनके साथ नमबर भी डाला है जनवरी वार्ष का पहला महिना होता है जनवरी वार्ष का पहला महिना होता है तो इसके लिए मैंने एक लिखा है फरवरी दूसरा महिना होता है तो उसके लिए मैंने 02 लिखा है मार्च के लिए 03, अप्रेल 04, मई 05, जून 06, जुलाई 07, अगस्द 08, सितंबर 09, अक्तुबर 10, नवंबर 11 और दिसंबर 12 तो बच्चों, क्योंकि यहां पर मैंने लिखा है 26 जनवरी 2020 और जनवरी यहां पर हम देखते हैं तो पहला महिना है और इसके लिए हम 01 लिख सकते हैं क्योंकि यह यहां पर बच्चों मैंने महिनों के नाम लिखे हैं और उनके साथ हैं, नमबर भी डाला है, जनवरी वर्ष का पहला महिना होता है, तो इसके लिए मैंने एक लिखा है, फर्वरी दूसरा महिना होता है, तो उसके लिए मैंने 02 लिखा है, मार्च के लिए 03, अप्रेल 04, मई 05, जून 06, जुलाई 07, अगस्द 08, सितंबर 09, अक्तुबर 10, नमबर 11, और दिसंबर 12, तो बच्चों, क्योंकि यहां पर मैंने लिखा है 26 जनवरी 2020, और जनवरी यहां पर हम देखते हैं, तो पहला महिना है, और इसके लिए हम 01 लिख सकते हैं, क्योंकि यह पहले नमबर पर आता है, तो एक लिखा है मैंने, तो इसको हम दूसरे तरीके से 26, 01, और 2020, ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर फरवरी में मैं देखती हूँ, तो 10 को मैंने लाल रंग से कलर किया है, इसको लिखते हैं, 10 फरवरी 2020, तो फरवरी कौन सा महिना होता है, दूसरा महिना होता है, तो दूसरे तरीके से लिखते समय हम इसको कैसे लिख सकते हैं, 10 फरवरी यहाँ पर देखेंगे, दूसरा महिना होता है, तो इसके लिए हम 02 लिखते हैं, 02 और 2020, आगे देखते हैं, ऐसे ही हम सितंबर में देखते हैं, यहाँ पर कौन सी तारिक में लाल रंकिया हुआ है, 11 में, तो मैं इसको लिखती हूँ, 11 सितंबर 2020, अब सितंबर देखते हैं, कौन सा महिना है, 9 महिना है, और 9 महिने को दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर 09 लिखा है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, 11 09 2020, तो बच्चों, ऐसे हम तारिकों को दो तारिकों से लिख सकते हैं, एक तो उसको महिने के साथ, और दूसरा महिना कौन से नंबर पर आता है, जैसे जन्वरी पहला महिना है, तो हम उसको 01 से दर्शा सकते हैं, और ऐसे ही सितंबर 9 महिना है, तो उसको हम 09 से दर्शा सकते हैं, तो यहाँ पर 11 सितंबर 2020 को मैंने 11 09 2020 लिखा है, तो बच्चों, आज हमने समय देखना सीखा, समय को घड़ी में देखकर लिखना, और समय देखकर घड़ी में सुईया बनाना भी सीखा, हमने जाना कि समय को हम दो तरीकों से लिख सकते हैं, या तो 12 गंटे के रूप में लिखते हैं, तो हमें उसके साथ AM और PM लिखना पड़ेगा, और उसको हम 24 गंटे के रूप में भी लिख सकते हैं, राद के 12 बज़े के बाद के समय को दोपहर के 12 बज़े तक हम AM के साथ लिखते हैं, और दोपहर के बारा बजे के बाद के समय को हम रात के बारा बजे के समय तक पी-म लिखते हैं और ए-म का मतलब होता है दोपहर से पहले और पी-म का मतलब होता है दोपहर के बाद उसके बाद हमने जाना कि हम तारीक को भी दो तरीकों से लिख सकते हैं तो बच्चों आज के लिए इतना ही उमीद करती हों आज का टोपिक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा